एक बार की बात है जब एसगार्डियन एंड फ्रोस्ट जायंट्स के बीच में वॉर चल रहा था, जिसे ओडिन लीड कर रहा था। बट इस रियलिटी में ओडिन ये वॉर हार जाता है एंड फ्रोस्ट जायंट्स का किंग लोफी ओडिन को मार देता है। इसके बाद वो सीधा जाता है एसगार्ड और फ्रीगा को भी बंदी बना लेता है। तब वहाँ पर Thor आकर फ्रोस्ट जायंट्स के किंग लोफी पर अटैक करने की कोशिश करता है, बट वो Thor को पकड़ लेता है एंड उसे भी अपने साथ जूटनहाइम ले जाता है। लेटर ऑन जब एक दिन Thor एक केव में बैठकर वहां पर से भागने के बारे में सोच रहा था, तभी वहां पर लोकी आता है एंड वो Thor से बात करने की कोशिश करता है। उससे बात करते हुए Thor को लोकी पसंद आ जाता है, बट यहाँ पर लोकी उसे बताता है कि वो फ्रोस्ट जायंट्स के किंग लोफी का इकलौता बेटा है, पर फिर भी जोटनहाइम में उसे कोई भी पसंद नहीं करता, यहाँ तक कि उसके पापा भी नहीं, जिसे सुनकर Thor को लोकी के बारे में बुरा लगने लगता है एंड उन दोनों के अंदर एक ब्रदरहुड का बॉन्ड क्रिएट हो जाता है। लेटर ऑन कुछ साल बाद जब फ्रोस्ट जायंट्स मॉन्स्टर हंट पर निकलते हैं, तब वो अपने साथ Thor को भी ले जाते हैं। फ्रोस्ट जायंट्स का किंग लोफी उन सबको बताता है कि जो भी इस मॉन्स्टर को मारेगा वो फ्रोस्ट किंगडम का अगला किंग बनेगा। अब यहाँ पर लोकी अपने आप को प्रूव करने के लिए भागते हुए इस मॉन्स्टर की तरफ जाता है एंड अपने इल्यूजन से उसका ध्यान भटकाता है, बट उसकी इस ट्रिक को देखकर फ्रोस्ट जायंट्स का किंग लोकी के ऊपर चिल्लाने लगता है। तभी इस चीज का फायदा उठाते हुए Thor उस मॉन्स्टर के मुंह में अपना भाला मार देता है और उसका पेट चीरते हुए बाहर आता है। अब ये सब कुछ वहां पर खड़े होकर फ्रोस्ट जायंट्स का किंग देख रहा था। वो Thor से कहता है कि तुम्हें लोकी को मरने देना चाहिए था, वो हर बार अपने जादू से कुछ ऐसे कारनामे कर देता है जिससे हमारे और हमारे लोगों की जान खतरे में पड़ जाती है, पर तुमने हमें बचा लिया और मेरा भरोसा भी जीत लिया। अब मैं ये सबके सामने ऐलान करता हूँ कि फ्रोस्ट जायंट्स का अगला किंग Thor होगा। अब ये बात सुनकर लोकी मायूस हो जाता है और वहां से चला जाता है। वो सीधा कासल के प्रिजनर्स के पास जाता है जहाँ पर फ्रीगा को कैप्चर करके रखा हुआ था। उस रियलिटी में फ्रीगा इकलौती ऐसी थी जो कि लोकी से प्यार किया करती थी। जब भी लोकी मायूस होता था तब वो फ्रीगा के पास जाता था और उस समय फ्रीगा उसे मैजिक करना सिखाती थी। एक दिन जब फ्रीगा अपने सेल में बैठी हुई थी तब वहां पर लोकी आता है और उसे उस सेल की चाबी दिखाते हुए वो उसे वहां से भागने की बात करता है एंड इसी सस्पेंस के साथ ये इशू यहीं पर खत्म हो जाता है।